जो चीज़ें अभी आपको अच्छी लग रही हैं कि भाई ये तो अच्छा है, या गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड काफ़ी अच्छा होता है, मैं भी सोच रहा हूँ ट्राई करने का। एक बच्चा जिसके जो एवरेज है जिसके सत्तर मार्क्स आ रहे हैं और एक बच्चा जिसके 95% मार्क्स आ रहे हैं, ज़्यादा अंतर नहीं है दोनों में। अंतर किस बात का है? मेरे सच में सत्ताईस मार्क्स आए थे प्री बोर्ड के exam में, मैं पूरा पागल हो गया था कि भाई मैं कैसे करूँगा पास exam. और मैं उसके बाद सत्ताईस से मैं 95% तक लाया और मैं अपने स्कूल का टॉपर बना। हेलो गाइस, क्या हालचाल। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं class nine science four months strategy, किस प्रकार से आप अपने term 2 के syllabus को अगले चार महीने में निपटा सकते हो। वो सभी ज़रूरी बातें, वो सभी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स मैं आपके सामने रखने वाला हूं, जिसकी मदद से आप अपने exam में मिनिमम 95% ला सकते हो। भैया क्या मजाक करते रहते हो आप भी, मेरे आज तक सत्तर परसेंट नहीं आए, क्या मैं 95% ला सकता हूँ? भाई मेरे आज तक साठ परसेंट नहीं आए, क्या मैं 95% ला सकता हूँ? बिल्कुल ला सकते हो। आपके सामने जो व्यक्ति खड़ा है यार, मैं सेम व्यक्ति हूँ जिसके प्री बोर्ड के exam में सत्ताईस मार्क्स आए थे, ठीक है, और मैं सेम व्यक्ति हूँ जिसके बोर्ड के exam में पंचानवे प्रतिशत मार्क्स आए थे, ठीक है। तो मेरी मेहनत में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं था। जब मेरे सत्ताईस मार्क्स आए थे तब भी मैं उतनी ही मेहनत कर रहा था, जब मेरे 95% मार्क्स आए तब भी मैं उतनी ही मेहनत कर रहा था। बस कुछ कुछ चीज़ें अलग होती हैं, कुछ कुछ बातें रखनी होती है ध्यान, जिनको मैं आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं, जिसकी मदद से आप भी, अगर आपके सत्तर परसेंट मार्क्स आ रहे हैं तो आप भी 95% या फिर उससे ज़्यादा आप ला सकते हो, ठीक है। आज के दिन जो हमारा टारगेट है यार, वो 95 ही नहीं होना चाहिए। आज के दिन हमारा टारगेट सौ होना चाहिए कि मैं सौ मार्क्स लाऊंगा। जब आप सौ की सोचते हो तब आपके सत्तानवे, अट्ठानवे परसेंट मार्क्स आते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप में से हर एक बच्चा जो कि इस टाइम देख रहा है मुझे, यस आप जो कि आप देख रहे हो, मैं आपसे बोल रहा हूं, आप भी, आपके अंदर कैपेबिलिटी है कि आप भी कम से कम 95% तो ला सकते हो, ठीक है। सबसे पहली चीज़ है कॉन्फिडेंस रखना है खुद पे, डरना नहीं है, ठीक है। टर्म वन का exam हो चुका है तो उसको हटाओ साइड, नहीं हुआ है तो हो जाएगा, तो उसके चक्कर में नहीं रहना है कि भाई टर्म वन में भैया मेरे कम मार्क्स आए हैं, मेरे तो कुछ preparation हुआ नहीं है, उसको हटाओ side. Next focus, next target अपना है term 2 का exam कि भाई term 2 के exam में मैं मचा के आने वाला हूँ। तो इस लेवल का कॉन्फिडेंस हमारे अंदर होना चाहिए भाई। यार तुम, तुम Career Flux के स्टूडेंट हो, डरना नहीं है, ठीक है। कॉन्फिडेंस रखना है कि मैं तो भाई अच्छा करके आऊँगा, ठीक है। सबसे पहले हम लोग जल्दी से बात करते हैं कि भाई नया syllabus क्या है term 2 का, ठीक है। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो सकती है बट बिलीव मी एक एक सेकंड आपका वर्थ इट होने वाला है, तो वीडियो को छोड़ के स्किप करके मत जाना, पूरी वीडियो देख के जाना, ठीक है, ओके। सबसे पहले बात करते हैं कि भाई नया syllabus क्या है हमारा। तो class term, class nine science term 2 का आपके टोटल पांच चैप्टर आ रहे हैं, ठीक है। आपके टोटल पांच चैप्टर आ रहे हैं, जिसमें से आपका चैप्टर नंबर थर्ड, ठीक है, मैं फटाफट लिख देता हूँ। चैप्टर नंबर थर्ड, chapter number 4, chapter number 10, chapter number 11 और चैप्टर नंबर 13। ये पांच चैप्टर्स आपके term 2 syllabus में हैं, मतलब कि ये पांच चैप्टर्स आपके exam में आने वाले हैं। इसके अलावा एक और चैप्टर है जो कि मैं स्टार मार्क कर रहा हूँ। स्टार मैं क्यों कर रहा हूँ अभी आपको बताऊंगा मैं। चैप्टर नंबर 14 जो कि है नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है। अब I hope मैं आपसे इतना तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको चैप्टर के नाम अभी तक पता चल गए होंगे, ठीक है। तो ये जो पहले पांच चैप्टर हैं ये आपके exam में आएंगे, आपके board exam में, आपके फाइनल exam में आएंगे। चैप्टर नंबर जो 14 है उसके ऊपर मैंने स्टार मार्क किया है। इसका मतलब क्या भैया? इसका मतलब यह है कि भाई जो आपका चैप्टर नंबर 14 है नेचुरल रिसोर्सेज, ये आपकी स्कूल के जो एग्जाम्स हैं, जो आपके टेस्ट वगैरह होंगे, आपके स्कूल में जो एग्जाम्स होंगे उसमें आपका पूछा जा सकता है, बट फाइनल exam में आपका ये चैप्टर नहीं आएगा, ठीक है। तो बट हम फिर भी यार रिस्क नहीं लेंगे, हम फिर भी इसको पढ़ के जाएंगे। तो इसलिए टोटल हमारे टोटल हमारे छः चैप्टर्स हमें करके जाने हैं, ठीक है। तो बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत कम चैप्टर्स हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा आपके बैच का क्या है कि आपका पूरे बुक नहीं आ रही है। इससे पहले क्या था यार, हमारे समय में क्या था कि जब मैं नाइन्थ में था तो मेरे पूरी बुक एक साथ आती थी, तो उस टाइम जो प्रेशर था वो थोड़ा ज़्यादा होता था, ठीक है। तो ये बात आपको सच माननी पड़ेगी कि अभी जो आपका बैच है इसमें आपका थोड़ा सा प्रेशर थोड़ा सा कम हो गया है, क्योंकि आपके जो नंबर ऑफ चैप्टर हैं वो थोड़े से रिड्यूस हो गए हैं। तो टर्म 1 में जो चैप्टर्स आ चुके हैं वो आपके term 2 में रिपीट नहीं होंगे। term 2 में आपके सिर्फ ये मात्र 5 या 6 चैप्टर्स आपके exam में आने वाले हैं। तो भी डरना नहीं है, बहुत कम चैप्टर्स हैं, टाइम बहुत सफिशिएंट है हमारे पास, ठीक है, टाइम कम नहीं है। 4 महीना आराम से हम पढ़ेंगे, syllabus कवर करेंगे और साथ में रिवाइज भी करेंगे, ठीक है। तो मैं सब कुछ अभी आपको शेयर करने वाला हूँ, बस ये आपके चैप्टर्स आने वाले हैं, ठीक है। अगर बात करूँ भाई कि भैया कौन सा आपका टॉपिक डिलीट हुआ है, तो एज सच कोई बहुत बड़ा टॉपिक डिलीट नहीं हुआ है, बट चैप्टर नंबर 10 में से, चैप्टर नंबर 10 कौन सा चैप्टर है बताओ? ग्रेविटेशन। तो चैप्टर नंबर 10 में से आपका एक टॉपिक है जिसका नाम है फ्लोटेशन, ठीक है। आपका थ्रस्ट, आपका प्रेशर, आपका आर्किमिडीज प्रिंसिपल जो था ना टॉपिक वगैरह, तो वो आपका डिलीट हो चुका है। बाकी और कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है, हमें सब कुछ पढ़ के जाना है। बस चैप्टर नंबर 10 में से आपका फ्लोटेशन वाला डिलीट हो चुका है। तो ये बात होगी अपने syllabus की कि भाई syllabus आपको पता चल गया होगा। अब बात करते हैं फटाफट कि भैया पैटर्न क्या है, ठीक है। थोड़ा फटाफट बात करते हैं कि भाई नया पैटर्न क्या है, उसके बाद हम लोग सीधा Strategy पे आ जाएंगे। तो भाई अगर बात करूँ मैं term 2 की, तो आप सबको पता चल गया होगा कि जो term 2 exam होगा वो आपका सब्जेक्टिव exam होगा। आपको भाई एक कागज और कलम दी जाएगी, आपको उस पर आंसर लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो आज से पहले जो आप 7वीं 8वीं में करते थे ना कि भाई आपको क्वेश्चन पेपर आता था, आपको exam में लिखना होता था, सेम आपका exam जो सेकंड टर्म है वो होने वाला है।
सेकंड टर्म आपका कंप्लीटली सब्जेक्टिव होने वाला है। अब उसका अपना यार फ़ायदा भी है, ठीक है, उसका नुकसान भी है, उस पर हम लोग अभी नहीं जाएंगे, बट सेकंड टर्म आपका पूरा सब्जेक्टिव होने वाला है, ठीक है। तो उसके लिए आपको अभी से अभी से लिखने की प्रैक्टिस अभी से स्टार्ट कर दो, अदरवाइज काफ़ी बच्चे बोलेंगे बाद में कि भैया मेरा पेपर छूट गया। तो ये गलती मत करना exam में कि भैया पेपर मेरे को आता था बट मेरा पेपर छूट गया, ये गलती बहुत से बच्चे करते हैं, तो ये गलती आप मत करना। इसलिए अभी से लिखने की प्रैक्टिस स्टार्ट कर दो। जब भी कोई पेपर सॉल्व कर रहे हो या फिर जब भी कोई भी क्वेश्चन का आंसर लिख रहे हो तो उसको प्रॉपर लिखो हाथ से, ठीक है, ताकि आपके अभी से वो प्रैक्टिस, आपकी वो हैबिट बन जाए। तो आपका जो term 2 है वो सब्जेक्टिव होगा, सबको पता चल गया होगा, और वो आपका टोटल 50 मार्क्स का होगा, ठीक है। आप 50 मार्क्स का कैसे होगा पहले वो सुन लो। टोटल जो टर्म टू, टर्म 1 जो आपका exam था वो आपका 50 मार्क्स का था, ठीक है, 40 का पेपर और 10 मार्क्स आपके इंटरनल मार्क्स थे। सेम आपका term 2 50 मार्क्स का होगा, ये 50 में से 40 मार्क्स का आपका पेपर होगा, ठीक है, और 10 मार्क्स आपके स्कूल के हाथ में होंगे। मतलब कि आपका टेस्ट वगैरह, आपके कॉपी, आपके होमवर्क, आपका प्रैक्टिकल वाइवा, उन सभी की मिला के 10 मार्क्स आपके स्कूल के हाथ में है। और टेंशन मतलब यार 10 में से 9 मार्क्स, 8 मार्क्स सबके आएंगे, दस में से दस, दस में से 10 मार्क्स भी सबके आएंगे। बस कुछ गलतियां मत करना, ठीक है, कहीं कुछ क्लास में हरकत मत करना, टीचर को गाली वगैरह मत देना, ठीक है, ऐसा कुछ बहुत हंगामा मत करना, अदरवाइज सबके अच्छे मार्क्स आएंगे। तो यहाँ तुम टेंशन मत लो, यहाँ सबके पूरे मार्क्स आएंगे। हमारा जो मेन फोकस है वो है कि भाई इसमें हमें 40 में से 40 मार्क्स लाना है, ठीक है, किसी का भी टारगेट 40 से कम नहीं होना चाहिए। जितने बच्चे भी देख रहे हैं मुझे, जितने, जितने भी मुझे फॉलो करते हैं, जो भी Career Flux के आर्मी हैं, सभी का टारगेट कम से कम 40 में से 40 मार्क्स होना चाहिए, ठीक है, कि भाई फोर्टी, 40 मार्क्स का पेपर है तो हम 40 मार्क्स ही लाएंगे, ठीक है। टारगेट हमेशा हमारा बड़ा होना चाहिए कि भाई पूरा मार्क्स हमें लाना है, तो 40 में से हमें 40 मार्क्स लाना है। ये आपका पूरा पेपर का पैटर्न हो गया। अभी हम लोग बात करते हैं भाई कि Strategy क्या है भैया, कौन कौन सी बुक्स को फॉलो करना है और किस तरह से हमें पढ़ाई करनी है जिसकी मदद से हम अपने exam में हम भी, अ, 95% या फिर हम भी अपने स्कूल के, अपनी क्लास के टॉपर बन सकते हैं। तो बस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला गलती जो कि बहुत से बच्चे करेंगे कि भैया वो बुक्स का ढेर लगा देंगे, ठीक है, वो बुक्स का ढेर लगा देंगे, ये गलती नहीं करनी, ठीक है। हमें कितने मार्क्स लाने हैं यार, हमें अपने exam में कितने मार्क्स लाने हैं, मैं पूछ रहा हूँ आपसे, हमें 40 मार्क्स लाने हैं। अगर 40 मार्क्स लाना है, ठीक है, एक इस काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है, मैं पहले आपको दे चुका हूँ बट मैं दोबारा देना चाहूँगा कि मेरे पास एक छोटा सा पत्थर है, ठीक है, मेरे पास एक छोटा सा, ध्यान से सुनना, मेरे पास एक छोटा सा पत्थर है, उस पत्थर को तोड़ने के लिए मैं हैमर लाऊंगा, हथौड़ा लाऊंगा या फिर बुलडोजर मंगाऊंगा, बताओ। मेरे पास एक छोटा सा पत्थर है, उस पत्थर को मुझे तोड़ना है, उसके लिए मैं हैमर लाऊंगा या फिर मैं उसके लिए बुलडोजर मंगाऊंगा। और सिंपल बात है ना, मैं उसके हैमर लाऊंगा, तोड़ दूंगा उसको। सेम चीज अगर मुझे भाई 40 मार्क्स लाना है और 40 मार्क्स मेरे Ncert पढ़ के आ रहे हैं, तो बाकी बुक्स को मैं क्यों पढ़ूंगा?
समझ रहे मेरा पॉइंट? बुक्स बेकार नहीं है यार, मार्केट में जितनी बुक्स हैं सब अच्छी बुक्स हैं, बट दिक्कत ये होती है कि आप उसको चार से पांच बार रिवाइज नहीं कर पाओगे, ठीक है। जो आपका exam है ना यार, नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं, ये आपका सिर्फ Syllabus कंप्लीट करने के लिए नहीं है कि भाई Syllabus कंप्लीट कर लिया। Syllabus हर कोई कंप्लीट करके जाता है। वो विद्यार्थी जिसके सत्तर मार्क्स आ रहे हैं, वो विद्यार्थी जिसके नब्बे मार्क्स आ रहे हैं, वो बच्चा जिसके चालीस मार्क्स आ रहे हैं, हर कोई Syllabus करके जाता है, Syllabus हर कोई कवर करता है। फर्क इतना पड़ता है कि आपने कितनी बार रिवाइज किया है। मैं पहले भी बोल चुका हूं कि revision is the key to success. एक बच्चा जिसके जो एवरेज है जिसके सत्तर मार्क्स आ रहे हैं और एक बच्चा जिसके 95% मार्क्स आ रहे हैं, ज्यादा अंतर नहीं है दोनों में। अंतर किस बात का है? रिवीजन का। तो अगर आप इतनी मोटी मोटी बुक करोगे तो आप उसको चार से पांच बार रिवाइज नहीं कर पाओगे, तो फायदा क्या है फिर अगर रिवाइज नहीं कर पाओगे तो, ठीक है। तो इसलिए हमें बुक्स पे नहीं जाना है, किसी भी, किसी भी मोटी मोटी बुक्स पे नहीं जाना है, क्योंकि यार हमारे पास सिर्फ एक सब्जेक्ट नहीं है, हमारे पास मैथ, एसएसटी, इंग्लिश, बाकी सब्जेक्ट्स भी हैं, ठीक है। तो हमें सबको मैनेज करके करना है। इसलिए भैया अगर तुम्हें चालीस मार्क्स लाना है, अगर तुम्हारा गोल फोर्टी मार्क्स का है, तो सुबह तो तुम्हें सिर्फ Ncert को फोकस करना है, ठीक है। तो अगर बुक्स की बात करूं तो आपको भाई कहीं भटकना नहीं है, ठीक है। मैं यार जिस फेज से अभी तुम गुजर रहे हो, मैं वहां से गुजर चुका हूं, तो मुझे पता है कि भाई कौन सी चीज़ सही है, कौन सी चीज़ सही नहीं है। तो एज अ बड़ा भाई मैं तुम्हें जो बताऊंगा वो सही बताऊंगा, ठीक है। तो मुझे एज अ बड़ा भाई, एज अ मेंटर मानो कि जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ यहाँ पे सीधे वो चीज़ें प्रूवन है जो मैंने खुद अप्लाई की थी अपनी लाइफ में, ठीक है, और वो सही है, मैं तुम्हें गलत नहीं बताऊंगा। तो भाई अगर तुम्हें फोर्टी मार्क्स लाना है तो भाई वो कोई बुक्स मत करो, सिंपल मैं बोल रहा हूँ, Ncert करो अपनी, ठीक है। अभी मैं तुम्हें बताऊंगा डिटेल में कि करनी कैसी है, इसका एक तरीका होता है। ये नहीं कि भाई बुक्स खोला और पढ़ने लग गए, ये नहीं करना। Ncert पढ़ने का एक तरीका होता है जो कि अभी आपको बताऊंगा कि कैसे करना है। तो Ncert से आपको अपनी पढ़ाई करनी है। अब भैया Ncert को हमें कैसे पढ़ना है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो Ncert को पढ़ने का एक तरीका होता है, एक स्टेप होता है, एक टेक्निक होता है, जिससे आप पढ़ो, आपको समझ आ जाए पहली बार में, और आप उसको लंबे समय के लिए, और उसको लंबे टाइम के लिए आप उसको याद भी कर पाओ, ठीक है। तो अगर मैं उसको अभी उस तरीके को अगर मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा तो वीडियो बहुत लंबी बन जाएगी, ठीक है। तो आप लोग को थोड़ा बोरिंग लग जाएगा, आप लोग छोड़ के चले जाओगे, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए, ठीक है, Ncert को पढ़ने का सही तरीका, इसके ऊपर मैंने यार बहुत पहले एक वीडियो बनाई थी और अभी भी मेरी वो one of my favourite video है जो मैंने अभी तक इस चैनल पे बनाई है। तो आप उसको, उसका लिंक, उस वीडियो का डायरेक्ट लिंक आपको इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा। तो जैसे ही खत्म होती है वीडियो उसके बाद देखना, ठीक है, अभी कहीं मत जाओ। जैसे ही वीडियो खत्म होती है उसके बाद जाके आपको वीडियो देखनी है Ncert पढ़ने का सही तरीका, best way to read Ncert book. उसमें मैंने आपको डिटेल में, ठीक है, छोटी वीडियो है, पाँच छः मिनट की वीडियो है, उसमें आपको मैंने डिटेल में समझाया है कि भाई Ncert पढ़ने का तरीका सही क्या है, किस तरह से आप उसको चार से पाँच बार रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। और ये कोई बड़ी बात नहीं है यार, Ncert पढ़ने का अगर आप सही, अगर आप सही अप्रोच यूज़ करते हो, अगर आप सही टेक्निक यूज़ करते हो, तो आराम से आप चार से पाँच बार रिवाइज कर सकते हो, आप उससे ज़्यादा भी रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। तो उसको आप लोग उस वीडियो का जो लिंक है, उस वीडियो का जो लिंक है आपको वीडियो के मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो जाके आप बाद में उसको आराम से देख लेना, ठीक है। तो भाई बुक की अगर बात करूं तो भैया और कोई बुक फॉलो नहीं करनी है, सिर्फ हमें Ncert करनी है। हाँ, इसके अलावा अगर आपको प्रैक्टिस करना है और, तो इसके अलावा एक बुक और मैं आपको रिकमेंड करूंगा जो कि है एग्जाम्पलर, जो कि है एग्जाम्पलर, ठीक है। तो अगर आपको कोई अलग से बुक करनी है तो भाई Ncert के साथ आप एग्जाम्पलर कर लो, इतना कर लोगे भाई, इन दोनों को अगर आप साथ में कर लोगे तो भाई फोर्टी मार्क्स कंफर्म आपके आ जाएंगे, ठीक है। फोर्टी मार्क्स आपके कंफर्म आ जाएंगे, कोई बात की दोहराई नहीं है, ठीक है। भाई एग्जाम्पलर क्यों करनी है? क्योंकि यार एग्जाम्पलर जो बुक है उसमें सिर्फ आपके क्वेश्चन दिए गए हैं, तो Ncert से आप थ्योरी पढ़ोगे और एग्जाम्पलर से आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो। इसके अलावा जो एग्जाम्पल, जो एग्जाम्पलर है उसके जो क्वेश्चंस है उनका लेवल काफ़ी अच्छा है, ठीक है। Ncert से थोड़ा सा ऊपर लेवल है एग्जाम्पलर का, और ये काफ़ी पिछले कुछ सालों में ट्रेंड देखा गया है, चाहे वो नौवीं हो गया, दसवीं हो गया, ग्यारहवीं हो गया, फिर बारहवीं हो गया, कि डायरेक्ट आपके तीन से चार क्वेश्चन डायरेक्ट आपके एग्जाम्पलर से उठ के आ रहे हैं। तो अगर भाई डायरेक्ट उठ के आ रहे हैं तो हमें इसका फ़ायदा उठाना चाहिए ना। तो Ncert और एग्जाम्पलर ये दोनों अभी के लिए आपको करना है, ठीक है। बाद में जब आपका सैम्पल पेपर और प्रीवियस ईयर जब आ, मतलब जब उसकी ज़रूरत पड़ेगी तो मैं खुद आके आपको बता दूंगा कि भाई ये सैम्पल पेपर कर लो, ये प्रीवियस ईयर कर लो। बट अभी के लिए आपको ज़्यादा भाई मुंह नहीं मारना है, आपको जितना बताया गया है यहाँ पे उतना फॉलो कर लोगे तो आराम से आप फोर्टी में से फोर्टी मार्क्स ला सकते हो, इस बात की गारंटी है, ठीक है। बाकी यार और कुछ नहीं है, Ncert और एग्जाम्पलर को ही फॉलो करना है। और किसी बुक पे, ठीक है, कोई दोस्त कह रहा है कि भाई ये वाली बुक कर ले, मैंने खरीदी है, तो उसकी बातों में मत आना यार, क्योंकि वो तुम्हारी एज का है, उसे नहीं पता कि क्या सही है क्या गलत है। बट मैं तुमसे चार से पाँच साल बड़ा हूँ और मुझे जिस फेज से अभी तुम गुजर रहे हो उस फेज से मैं गुजर के हो चुका हूँ पहले, ठीक है। तो जो तुम्हारा सपना है कि भैया मुझे इतने मार्क्स चाहिए, वो मैंने अचीव करके छोड़ दिया है, तो मुझे पता है कि कौन सी चीज़ें सही है कौन सी चीज़ें सही नहीं है। तो बुक्स की बात करूँ तो आपकी Ncert और exemplar are sufficient at this point of time, ठीक है। इसके अलावा भाई कुछ कुछ बातें हैं जो कि आपसे मैं शेयर करना चाहता हूँ as a personal, as a आपका बड़ा भाई, जो कि आपके इन अगले चार महीने में आपको बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। पहला पॉइंट कि भाई डिस्ट्रैक्शंस को जितना हो सके उतना कम करना, ठीक है। मैं हमेशा बोलते आ रहा हूँ बट दोबारा बोलूँगा यार कि प्लीज़, ठीक है, मतलब मेरा कोई फ़ायदा नहीं है, मेरे कोई नुकसान नहीं है। अगर आपके अच्छे मार्क्स आएंगे तो मेरे को ऐसा कोई पर्सनल फ़ायदा नहीं होगा। हाँ, मुझे खुशी ज़रूर होगी कि आपके अच्छे मार्क्स आए हैं और मैंने मतलब मेरी वजह से किसी के अच्छे मार्क्स आए तो मुझे खुशी ज़रूर होगी। बट आपकी लाइफ है, आप अच्छा करोगे तो अपने लिए करोगे, बुरा करोगे तो अपने लिए करोगे। बट मैं एज अ बड़ा भाई, एज अ गाइडर, आपको एज अ मेंटर इतना बोलूँगा कि भाई डिस्ट्रैक्शन से या जितना हो सके उतना अवॉइड करना, दूर रहना, ठीक है। अपने पढ़ाई के बीच में कुछ बाहर की चीज़ को आने मत देना, ठीक है। और यार कभी ये मत सोचना कि यार मैं कुछ अच्छा नहीं कर सकता।
ऐसे बहुत से बच्चे हैं कि भैया मेरे तो सत्तर मार्क्स आए, मैं कैसे ला सकता हूँ नाइन्टी फाइव परसेंट भैया आप बस झूठी बातें करते रहते हो। ऐसे मुझे काफ़ी कमेंट्स दिखते हैं कि आप बस ना झूठा Motivation देते हो। मेरे भाई एक सिंपल सा रूल है कि इस दुनिया में जितना भी अच्छे व्यक्ति हुए हैं, जो सक्सेसफुल जो सक्सेसफुल हुए हैं, जो कि अच्छी पोजीशन पे हैं आज, वो बचपन से पैदा नहीं हुए थे, ठीक है। आज जो बिल गेट्स हैं वो बचपन से बिल गेट्स नहीं बना था, समझ रहे हो। जो आज एलन मस्क इतना अमीर आदमी है वो बचपन से नहीं हो गया था अमीर, उसने मेहनत किया है, उसने काम किया है, उसके बाद जाके वो आज उस पोजीशन पे हैं, ठीक है। तो हमेशा क्या होता है बेसिकली यार, होता क्या है ना कि हम अपने कंफर्ट जोन में बंद के रह जाते हैं। ये रियलिटी है कि अगर कोई बच्चा है जिसके छठी में सत्तर परसेंट मार्क्स आए, उसके सातवीं में सत्तर परसेंट मार्क्स आए, उसके आठवीं में सत्तर परसेंट मार्क्स आए, तो क्या हो गया, वो उसका एक कंफर्ट जोन बन गया है कि भाई मेरे तो सत्तर परसेंट मार्क्स आएंगे तो मैं खुश हूँ, इससे ज़्यादा मेरे आ ही नहीं सकते। और इसमें एक बहुत बड़ा रोल हमारे आसपास के माहौल, हमारे आसपास के सोसाइटी का रोल है बहुत बड़ा, हमें कंफर्ट जोन में रखने का। ये कंफर्ट जोन से हम बाहर आना ही नहीं चाहते, ठीक है। आपने बहुत बार वो मुहावरा सुना होगा कि भाई जितने बड़ी चादर है उतने ही लंबे पैर पसारो, बट कभी हमें ये नहीं बताया गया कि भाई चादर को ही लंबी करो ना, चादर को लंबी कैसे करें वो हमें कोई नहीं बताएगा, ठीक है। तो इसलिए यार डरना नहीं है, मेहनत करनी है और पॉजिटिव रहना है कि मैं कर सकता हूँ। ठीक है, आपके सामने मैं लाइव एग्जाम्पल हूँ, मेरे सच में सत्ताईस मार्क्स आए थे प्री बोर्ड के exam में, मैं पूरा पागल हो गया था कि भाई मैं कैसे करूँगा पास exam. और मैं उसके बाद सत्ताईस से मैं 95% तक लाया और मैं अपने स्कूल का टॉपर बना, ठीक है। मैं अपनी तारीफ़ करने के लिए आपको exam नहीं दे रहा हूँ, आपको एज अ Motivation के लिए आपको मैं exam दे रहा हूँ अपना, ठीक है, कि ये रियल लाइफ exam है। तो अगर मैं कर सकता हूँ तो आप तो डेफिनेटली कर सकते हो, क्योंकि आपकी हालत मेरे से काफ़ी अच्छा है और आपके पास एक गाइडेंस जो कि मेरे पास नहीं था उस टाइम, ठीक है। तो मैंने अपनी गलतियों से सीखा था और आप जो मेरी गलतियों से सीख सकते हो, ठीक है। इसी के साथ आज की इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, द एंड करते हैं। बट उससे पहले अगर आपको ये सेम वीडियो आपको मैथमेटिक्स, एसएसटी और बाकी सब्जेक्ट्स के लिए चाहिए तो इस वीडियो को लाइक करो, एटलीस्ट मतलब दो हज़ार लाइक तो कर देना, और वीडियो और इसके नीचे कमेंट भी करो कि हाँ भैया हमें सेम वीडियो बाकी सब्जेक्ट्स के लिए भी चाहिए। लास्ट में बस इतना बोलूँगा कि डरना नहीं है, Motivation खुद को रखना है, खुद को सेल्फ मोटिवेटेड रखना है, बेकार की चीज़ों से दूर रहना है, ठीक है। जो लोग आपको नीचा दिखा रहे हैं, जो लोग आपको उल्टा बोलते हैं कि भाई तू तो नहीं कर पाएगा, उनसे उनको दूर रख दो, उनको हटा दो अपनी लाइफ से, भाई तू निकल यहाँ से, ठीक है, मैं नहीं कर पाऊंगा ना, तू निकल, तू कर लियो। खुद खुद को Motivation देना है, क्योंकि एट द एंड बस यही बोलूँगा कि आपके अभी आप बहुत छोटे हो, बट जब आप जैसे ही आप ग्यारहवीं बारहवीं और उसके बाद आप जब अपने स्कूल से बाहर निकलोगे तो आपको खुद को खुद ही मोटिवेट करना पड़ेगा, कोई और आपको आके मोटिवेट नहीं करेगा। तो उसके लिए अभी से तैयार हो जाओ कि बेकार चीज़ों से दूर रहना है। जो चीज़ें अभी आपको अच्छी लग रही हैं कि भाई ये तो अच्छा है, या गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड काफ़ी अच्छा होता है, मैं भी सोच रहा हूँ ट्राई करने का, अभी दूर रहो। सही जब एज आएगी तो वो करना सही होगा, बट हर कोई काम जो होता है वो सही एज पे अच्छा लगता है, ठीक है। तो बस ज़्यादा वीडियो को मैं लंबा नहीं करूँगा, वरना आप भी कहोगे कि भैया क्या बोर कर रहे हो। तो इसी के साथ आज की इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं, एंड करते हैं। मिलता हूँ आपसे जल्दी अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, see you and take care guys.